एक कबल एक विकेंड के लिए जगा बुक करते हैं पर वहाँ पर एक बहुत ही अजीब सा स्टेंजर था और इस स्टेंजर वाइप से अफसेस्ट हो गया इसके साथ ही मुवी केंड में बड़ा ट्विस्ट आता है जिसके लिए इस वीडियो को अंतक देखेगा हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको वेल्गम हों यह 2018 की मिस्ट्री ध्रिलर हॉलिवड मुवी एक्स्पेंड करने वालो हूं यह बहुत पेस्टान टन से आती हैं तो लास्ट तक इस वीडियो को ज़रू देखेगा अगर आपको वीडियो अच रगता है तो प्लीज इससे लाइ इसलिए विकेंड पर वो इटली में आए वहाँ पर कुछ दिनों के लिए बड़ा सा घर उन्होंने बुक कर लिया था यह दोनों आज इसके लिए बहुत ही एक्साइडेड है इनका कैब ड्राइवर इन्हें अलग सी जगा पर लेकर आता है यह सप्राइस थे क्योंकि उनक के शेहर में हूँ अगर आपको मेरी ज़रुत पड़े तो आप मुझे कॉल कर सकते हो यह दोनों बहुत एक्साइडेड थे ब्राइन ने होम उनर की सब चीज़े वेगरा देखी बाहर बैलकनी में आग लगा कर थोड़ी सी वाइन वेगरा पूर करकर रखता है यह दोनों आज की इवेणिंग एक दूसरे के साथ ही एंजॉय करते हैं कैसी कह रही थी कि व्यू कितना ब्यूटिफूल है सब कुछ कितना सही लग रहा है तब ही ब्राइन का फोन बचता है कैसी ने का हम इस विकेंड के लिए हमारे फोन बन कर देते हैं और एंजॉय करेंगे कुसदारने के लिए इस विकेंड पर वो आये हुए थे फिर से उस आदमी का कॉल आने पर ब्राइन को सब कुछ चीज़े याद आने लग गए और वो कैसी पर गुसा हो गया कैसी ने उसे नीचे बुलाया था यह तोनों फिर इंटिमेट होने वाले थे ब्राइन उसके पा इसमें एक अजीव सी किताब थी यही पढ़ते ब्राइन सोचाता है सुबह उन्हें पर कैसी ब्राइन के लिए ब्रेकफास्ट बनाती है उससे फाइट नहीं करना चाहती है इसके बाद वो रनिंग के लेके रनिंग करते उससे प्रिवियस बाते याद आने लग गी उसने पर चीट किया था उन्हें बड़ी फाइट हुई थी इस सारी चीज़े याद करते करते वो डिस्टब होकर नीची गिर जाती है इस वज़े से उसके पेर पर चोट आगी अब वो चल नहीं सकती थी रस्ते के साइट पर वो आती है और उसने लिफ्ट मांगी वो थोड़ा स उसके घर तक लिव्ट दी प्रिवियसली गलती से कैसी और ब्राइन जिस घर पर पहुचे थे एक्च्छल में फैडरिको का घर था फैडरिको ने अपनी बुरी लाइफ इसी टाउन में गुजारी है उसे यहां का पीस एंड कॉइट अच्छा लगता है कैसी ने कहा क्या त देता है कैसी घर में आई और ब्राइन को ठूंड रही थी तभी अचानक से वह बहुत डर जाती है क्योंकि फैडरिको उसके सामने था उसने अपना माइंड चेंज कर लिया था यह दोनों फिर कॉफी विगरा पीते है पर थोड़ी दिर में ब्राइन वहाया ब्राइन बारे में कैसी ने उसे सब कुछ बता है ब्राइन कैसी से कहता है क्या हूज हमें शॉपिंग विगरा करने के लिए टाउन में जाना चाहिए फैडरिको आफर करता है कि मैं तुम्हें लिफ्ट दे सकता हूँ वैसी वह टाउन में जा रहा था ब्राइन कहता है कि हम टैक्सी ले लेंगे फैटरिको ने कहा यहाँ कोई भी टैकसी नहीं मिलने वाली वो फिर उसे हा कहते है फैटरिको के जाने के बाद ब्राइन कैसे से बात करता है उसे वो बहुत अजीब लगा था कैसी कहती है कि वो अच्छा आत्मी है उस और कोई भी शक मत करो उसने मुझे हेल्प क सारी इमेजेस उसके माइंड में आ रही थी तो इस वज़े से कैसी के साथ अब भी इंटिमेट नहीं हो सकता अब हम देखते हैं कि इनकी घर में जो भी चल रहा है यह सारी चीज़े हिडन कैमेरे इसकी वज़े से रेकॉर्ड हो रही है यह रेकॉर्डिंग फेडरी को ही देटिंग एप पर मिले थे कैसी ने फेडरी को से कहा कि ब्रायन को रोमेंटिक चीज़े अच्छी लगती है और हम देटिंग एप पर मिले थे यह बात तो किसी को नहीं बताता फेडरी को कहता है कि मैं समझ सकता हूं बहुत सारे लोग को ग्रैंड जेस्चर बहुत देट पर ब्रायन ने कैसी के लिए बहुत अच्छा सा कुक किया था इस डेट के बाद ही उसने डिसाइड किया कि ब्रायन से हो शादी करेगी इसके बाद है सिटी में पहुँच गया है ब्रायन फेडरिको को थैंक्यू भी नहीं कहता और वैसे वहाँ से चला जाता है इस देखाता है कि तुमने जो भी किया इसकी इमेजेस में मेरे दिमाघ से निकान ली पा रहा उसने अब तक उसे माफ नहीं किया कैसी को बहुत बुरा लगा, कैसी ने का हम इस relationship को सुधारने के लिए यहाँ आये हुए थे, पर इस relationship अब सुधार नहीं वाली, वो उसे में यहाँ से चली जाती है, वो रो रही थी और city में जाने के लिए कुछ पैसे निकाल रही थी, यहाँ उसे ATM मशीन की language भी समझ नहीं कैसी कहती है, जब भी मुझे जरूरत होती है, तुम हमेशा मुझे बचाने के लिए आ जाते हो, कैसी ने बैसे निकाल लिए और वो घर चली जाती है, ब्राइन अपसेट होकर एक बार में आया हुआ था, तभी उसके पास फेडरिको आ किया, ब्राइन ने जो ड्रिंक और क किया था, उसके जगह पर उसे कुछ और ही आ जाता है, फेडरिको ने प्रॉपर ड्रिंक उसे दिया, ब्राइन जिस तरीके से बिहेव कर रहा था, इसलिए उसने फेडरिको को सौरी कहा, अब ड्रिंक करते करते अपनी दिल की सब बाते उसे बदाता है, कैसी ने जो भी किय पर उसके पास केसी है, वो कैसी से बहुत पैर कैसी ने जो भी किया, इसके बाद उसे कमिट नहीं कर पाता, फेडरिको बहुत शान था, वो अपने बारे में कुछ भी नहीं बताता, ब्राइन ने जब उससे पूछा, तो कहता है, कि मैं कॉम्पिटर्स में काम करता हूँ, यहाँ इसी बार में इन दोनों ने कुछ लड़कियों को नोटिस किया, ब्राइन का माइंड फ्री करने के लिए फेडरिको कहता है, चलो हम उनसे बात करते हैं, यह सब बात करने लग गे, ब्राइन और भी ज़्यादा ड्रंक हो गया, फेडरिको कहता है, कि हम एक गेम खेल ही है, ब्राइन ने सुना पर वो इतना ड्रंक था, तो कुछ कर भी नहीं पाता, इन दो लड़कियों के साथ यही इस टाउन के होटेल में हो चला गया, रात में सचमूझ में फेडरिको कैसी के पास आ गया था, वो सो रही थी, उसके बालों को हाथ लगाता है, कैसी को लग रहा था, कि हम दोनों को ब्रेक की जरूरत है, तो इसी वज़े से मैंने नाइट सिटी में स्पेंड की, उससे शावर लेते-लेते याद आता है, कि फेडरिको ने कहा था, कि मेरे बास तुमारे घर के चावी है, अब यही बात वो कैसी से पूछता है, कि क्या कल रात फेडर पर वो पहुच आता है, जब उसने अंदर देखा, तो खंडर जैसी सब जगा थी, फेडरिको वहार रहता ही नहीं, इसी के पैरलल की सीन में कैसी के पास फेडरिको आता है, उसने रैबिट का शिकार किया था, वो कैसी से गहता है, मैं तुम दोनों के लिए आज रात कुक क करना चाहता हूं, कैसी भी इस बात के लिए मान के, ब्रायन जल्दी से भागते भागते घर पर आया, फेडरिको और कैसी बात कर रहे थे, फेडरिको ब्रायन से कहता है, मैं कैसी को कल रात के बारे में बता रहा था, ब्रायन ने फेडरिको को प्राइवेट में बुलाया, ब्राइन उसे कहता है कि अभी क्या भी यहां से चले जाओ। फेडरिको बुछता है कि हुआ क्या, क्या अब हम दोनों फ्रेंड्स नहीं। ब्राइन कहता है कि मुझे तुमारे बारे में पता है, तुम तो उस घर में भी नहीं रहते। फेडरिको ने का कि अगर हम दोनों फ्रेंड्स नहीं तो क्या कल रात के बारे में सच सच मैं सब कुछ कैसी को बता दू तुम उन लड़कियों के साथ इंटिमेट होए थे ये बात पता चलने पर कैसी को बहुत बुरा लगेगा ब्रायन बोचता है कि तुम आखिर में चाहते क्या हो फेडरिको ने का कि मैं सिर्फ तुमारे साथ डिनर करना चाहता हूँ ब्रायन भी अब उसे कुछ भी बोल नहीं सकता डिनर के वक्ट फेडरिकों से कैसी बोचती है तुम अब तक सिंगल क्यों हो तुमें तो कुकिंग भी आती है फेडरिको ने का मुझे सिर्यस लड़की अच्छी लगती है उसे जादा डेटिंग करना अच्छा नहीं लगता बाते करते-करते फेडरिको कहता है मुझे रैबिट की शिकार करना पसन है क्योंकि उसके शिकार करने के लिए बहुत सारे एफर्स डालने पड़ते है उसे हमारे जाल में लेकर आना पड़ते है जब डिनर के बाद फेडरिको यहां से जा रहा था तो ब्रायन ने उसे कहा फिर से वापस मताना वरना मैं पुलीस को बलाऊंगा फेडरिको कहता है कि बलीस ऐसा मत करो तुम्हारे लिए डिनर कुक करने के लिए मुझे बहुत बड़ी सजा होगी उसका मज़ाग लेकर वहाँ से चला गया ब्रायन कैसी से कहता है कि वो बहुत ही डेंजरस है कैसी को भी डिनर करते वक्त आज फेडरिको से बहुत ही अजीव सी वाइब जा रही थी वो भी उसे डर रही थी ब्रायन ने फिर इस घर के ओनर को कौल लगा दिया वो उसे कहता है कि एक नेवर है जो हमें बहुत ही तकलिव दे रहा है ओनर कहता है कि मैं कुछ ना कुछ तो करता हूँ इनकी जो भी सब कनवरसेशन चल रही थी ये सारी फेडरिकों ने सुन ली कल रात के बारे में ब्रायन कैसी से कुछ भी छुपाना ने चाहता था उसने सब कुछ उसे बता दिया पर वो कहता कि उन लड़कियों के साथ उसने कुछ भी नहीं किया वो बहुत ही जादा ड्रंक था कैसी अपसेट हो की वो पुछती है क्या तुम मुझसे रिवेंज लेना चाहते हो ब्रायन कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है पर हमारे साथ जो हुआ यह मैं भुला नहीं पा रहा था कैसी ने कहा कि मैं पूरी लाइफ तुमारे साथ ही बिताना चाहती हूँ वो बहुत सौरी थी इन दोनों ने अब एक दुसरे को माफ कर दिया था यह अब इंटिमेट होने वाले थे ब्राइन म्यूजिक लगाता है वार नीचे वाइन लेने के लिए गया वाइन निकालते होए बेस्मेंट का डोर अचानक से बन हो जाता है ब्राइन उसे ओपन नहीं कर पाता उसने आज पास सब चीज़े देखी तो नोटिस करता है यह वाइन की पीछे एक hidden door है यह door open करकर वो सारी चीज़े explore कर रहा था कैसी ने अपने bedroom में देखा कि वहाँ पर एक blindfold पड़ी हुई है उसे लगता है कि ब्राइन नहीं रखा हुआ है तो इससे पहन लेती है ब्राइन की जगा पर bedroom में फेडरी को पहुच गया ब्राइन को नीचे बंद करने वाला भी वही था वो उसके साथ intimate होने लगता है और कैसी को लग रहा था कि यह ब्राइन है थोड़ी देर में ब्राइन उस दोर से वे निकाल कर घर के अंदर पहुच गया फेडरी को ने उसकी आवाज सुनी और वहां से भाग गया कैसी भी वंडर करती कि अचानक से हुआ क्या उसने ब्लाइंड फोल्ड वेकर निकाला तभी उसके मोबाइल पर नोटिविकेशन आई यह एक वीडियो थी जिसमें ब्राइन उन लड़कियों के साथ इंटिमेट हो रहा है इसकी वीडियो रेकॉर्डिंग है इसे के पैरलल में ब्राइन जिस रूम में था वहां के टीवी पर अभी अभी फेडरी को कैसी के साथ इंटिमेट हो रहा था इसका फूटेज चलने लग जाता है ये दोनों अब एक दूसरे पर बहुत जादा गुस्सा थे ब्राइन को लगता है कि उस राथ फेडरी को और कैसी इंटिमेट हो गया कैसी भी गुस्सा हो को उसके पास आई ब्राइन भुशता है कि टेप बनाना क्या तुमारे आड़ा था क्या तुम मुझे और भी जेलस फिल कराना चाहती थी उस राथ फेडरी को का मेरे पास आना मुझे ड्रंक करना कैसी अब और भी जादा गुस्सा हो जाती है कैती है तुम उन लड़कियों के साथ इंटिमेट होए थे उसने ब्रायन को उसकी वीडियो टेप दिखाए ब्रायन उसे समझाने की कोशिश कर रहा था पर एक ऐसे गुस्से में मोबाइल फेक देती है ये जाकर डारेक्ली कास से लगा और कास के पीछे ही हिडन कैमेरे जे हैं अब ये देखकर ये दोनों सप्राइज थे इन दोनोंने फिगर आउट कर लिया ये फेडरी को उन्हें मैनोबलेट करने की कोशिश कर रहा है ये पुलिस को कॉल करने की कोशिश करते है पर एक रिमोट जगा है जहाँ पर कोई भी रिसेप्शन नहीं नहीं मिलता फोन की बैटरी भी अब खतम हो चुकी थी इन्होंने जो भी फिगर आउट किया है ये सारी चीज़े फेडरीको ने अपने स्क्रीन्स पर देखी वो डारेक्ली इनकी घर पर आ जाता है फेडरीको ने कहा तुम्हें उन गैमेरिस के बारे में पता नहीं चलना चाहिए था ब्रायन उसे डर गया था कहता है हम इसके बारे में किसी को भी नहीं बताएंगे हमें जाने तो फेडरीको कहता है जनरली मैं सिर्फ लोगों को देखता हो कभी भी इन्वाल नहीं होता पस जब मैंने कैसी को देखा तो मुझे बहुत अच्छी लगी थी मुझे पता नहीं था कि मैं उसके प्यार में पर जाओंगा फेडरीको के हाथ में चाको था तो ब्राइन उस पर जबक पड़ता है ये दोनों एक दुसरे को मारने की कोशिश कर रहे थे दभी कैसी ने किली और डारेकली फेडरीको के पेट में उडाल देती है उसकी यहाव पर इंस्टनली डेथ हो गई इन दोनों को समझ में नहीं आता कि अब क्या करना चाहिए ब्राइन कहता है कि हम पुलिस को कॉल नहीं कर सकते हम एक अलग कंट्री में है अगर हम इन सब चीजों में फस गए तो बहुत ही ट्रबल होगा सब लोग इने ही दोशी मानेंगे ये इस बॉड़ी का क्या करें सोच रहे थे तब ही होम ओनर वहाँ पहुझ गया वो कहता है कि मैं चेक करने के लिए आया क्या सब कुछ ठीक है या नहीं ब्राइन और कैसी ने डेड़ बॉड़ी छुपा दी थी ब्राइन कहता है कि वो आदमी फिर से वापस नहीं आया अब वो हमें तंग नहीं करेगा होम ओनर कहता है कि फेडरिको पहले पास में रहाग करता था पर उसे कुछ फाइननशल प्रॉलम आया वो अभी भी उसी घर में रहता है यो होम ओनर को पता नहीं था सब कुछ ठीक है तो वो वहाँ से चला कर डारेंग लिए वो फेडरिको के घर पर आता है उसने सारे कैमेरेश चेक किये इसका मतलब है फेडरिको और होम ओनर ये दोनों मिलकर ये सब कर रहे थे होम ओनर ने कैमेरेश में देखा किस तरीके से कैसी ने फेडरिको को मार दिया है वो बहुत जादा गुसा हो जाता है होम ओनर फिर से वापस है वो कैसे से कहता है तुम लोगों ने जो भी किया इसके बारे में मुझे पता है इस सब को तुम एडमिट कर लो ब्राइन बीचे से होम ओनर को भी मारने के लिए आ रहा था तभी उसने गन निकाल ली ब्राइन कहता है कि वो हमें मारने वाला था हम सिर्फ सेल्फ प्रोटेक्शन कर रहे थे होम ओनर ने कहा तुम्हें उसे मारना नहीं चाहिए था अब मेरे पास कोई भी चॉइस नहीं है वो ब्राइन को मारने वाला था तभी कैसी ने उस पर चाह को चला दिया होम ओनर की भी डेट हो गए इसके बाद इन्होंने डेट बॉडिस को जला दिया ब्राइन ने जाकर फेडरिकों के घर में सब कुछ चीजी देखे यह कि इस तरीके से और रेकॉर्ड किया करता था उसने सारे रेकॉर्डिंज को मिटा दिया जो भी हुआ इसके लिए कैसी बहुत वरीड थी पर ब्राइन उसे कहता है यह हमारा सिक्रेट रहेगा इसके बारे में किसी को भी पता नहीं चलेगा यह दोनों फिर बहुत टाइम बात फर्स टाइम इंटिमेट हो जाते है जो भी चीजों से इन दोनों को गुजरना पड़ा इससे इनकी रिलेशन्शिप स्ट्रॉंग हो गी है सारी चीजों को कवर अब करकर इस दोनों यहां से निकल जाते है अब इसके बाद मुवी का ट्वीस्ट आता है कि घर के बाहर भी कैमेरेज लगे हुए थे इन कैमेरेज में जो भी रिकॉर्ड होता है यह सारी चीजे एक प्राइविट वेबसाइट पर लाइव ब्रॉडकास्ट होती है आज जो भी हुआ जिस तरीके से ब्रायन और कैसी ने मर्डर्स किया इस सारी चीजे उस वेबसाइट पर दीख रही थी पूरे वर्ड में जिन भी लोगों को इस वेबसाइट का एकसेस है इस सारे लोग इसे देखकर दंग रह जाते हैं अब इन लोगों को पता तो था पर इन में से को भी बोल देनी वाला क्योंकि ये वेबसाइट इल्लीगल है ब्रायन और कैसे के रिसॉर्ट की तरह इस वेबसाइट पर बहुत सारे अलग-अलग होटेल भी है जिस तरीके से इनके होटेल की रेकॉर्डिंग चल रही थी उसी तरीके से पूरे वर्ड में जलती है सब कुछ साइट पर ब्राड कास्ट होता है पर ये सब इल्लीगल है कैसी और ब्रायन ने जो भी किया इसके बारे में किसी को बता भी नहीं सकते है ये बात यही कतम हो जाती है इसी तरीके से आज का वीड़ा हम एंड करते है अगर आपको एक्स्प्रेंशन अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देजेगा मैं बहुत सारी मुविस लेकर आते रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर देजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दानों मत भुलेगा हम वीर से मिलेंगे और एक ने मुवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया